Guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अगर ये आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा। अगर आज मैं बात करूँ आज के सेशन की, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, डबल रो वाला, ठीक है। ये भी किस पे, linear वाले पे, ठीक है। linear वाला आज हम पढ़ेंगे, linear वाला पढ़ेंगे। इसमें अभी तक मैंने आप लोगों को क्या पढ़ाया था, सिंगल रो पढ़ाया था, ठीक है। सिंगल रो की भी हमने तीन क्लास ली थी, ठीक है। इसमें क्या था, पहली क्लास में क्या पढ़ा था हमने, नॉर्थ पढ़ा था, ठीक है। दूसरी क्लास में साउथ और तीसरी क्लास में नॉर्थ और साउथ का मिक्सचर, ठीक है। आज हम क्या पढ़ेंगे, डबल रो की। तो अगर मैं डबल रो की बात करूँ तो किस तरीके से इसमें पूछा जाता है, इसमें ऐसे दो पंक्ति दी हुई रहेगी, ठीक है। इसमें एक पंक्ति में पाँच या छः व्यक्ति बैठे रहते हैं, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए, पाँच इसमें रहेंगे, पाँच इसमें, दोनों में हमेशा कितने रहते हैं, बराबर रहते हैं, ठीक है। पाँच अगर पहली पंक्ति में तो दूसरे में भी पाँच, ठीक है। छः अगर पहली पंक्ति में है तो दूसरे में भी छः, मतलब मोस्टली किसका पूछा जाता है ये, दस व्यक्तियों का या फिर बारह व्यक्तियों का, ठीक है। दस या बारह व्यक्तियों का ये पूछा जाता है, ठीक है। दस या बारह मेंबर रहते हैं, ठीक है। पाँच दस रहेंगे तो पाँच इसमें, पाँच इसमें, ठीक है। बारह रहेंगे तो छः इसमें और छः इसमें, ठीक है। और क्या रहता है इसमें, इसमें एक बात क्या ध्यान रखनी रहती है हमें, इसमें कभी भी आपको ये नहीं बोलेगा कि पहले वाले भी नॉर्थ देख रहे हो दूसरे वाले भी, या फिर पहले वाले भी साउथ देख रहे हो दूसरे वाले भी, ठीक है, ऐसा नहीं बोलता है। इसमें क्या रहता है, एक पंक्ति के जो सदस्य रहते हैं वो कहाँ देखेंगे, साउथ की तरफ, और एक पंक्ति के जो सदस्य रहते हैं वो कहाँ देखते हैं, नॉर्थ की तरफ। मतलब एक पंक्ति के जो सदस्य हैं और जो दूसरी पंक्ति के सदस्य, इनका फेस कैसे रहता है, ऐसे आमने सामने वो बैठे हुए रहते हैं, ठीक है। ये इधर देख रहे हैं तो ये इनको देखेंगे, ठीक है। आमने सामने ये दोनों एक दूसरे को देखते हैं, ठीक है। तो कैसा पूछा जाएगा, हमेशा ऐसा पूछा जाएगा, ठीक है। आप लोग को नाम कुछ भी ये दे सकता है, जैसे कि मान लो इसे रो वन दे दिया, इसे रो टू, या फिर इसे रो टू दे दिया, इसे रो वन, ठीक है। तो इससे मतलब नहीं पड़ेगा कि ये क्या है, पहला पंक्ति है कि ये दूसरा पंक्ति है, ठीक है। हमें उससे मतलब नहीं, बस इतना ध्यान रखना है कि जो रो वन बोलेगा उसमें कौन-कौन से मेंबर बैठे हैं और उनका फेस कहाँ है, ठीक है। फिर वो रो वन ये हो चाहे ये हो, ठीक है। तो चलिए हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इतनी बातें समझ में आई, बस इतना ही है। और ये तो मैंने आप लोग को बता ही रखा है कि नॉर्थ में लेफ्ट टू राइट, साउथ में राइट टू लेफ्ट, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। ये रहा हिंदी पे, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिएगा। अब चलते हैं हम अपने इंग्लिश के क्वेश्चन की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, क्या बोल रहा है, ten persons are sitting in two rows, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, सबसे पहले मुझे पता है दो व्यक्ति दो रो में बैठे हैं, तो हम क्या किए, दो पंक्ति बना लिया हमने, ठीक है। इन फर्स्ट रो, देखो अब फर्स्ट रो कौन सी हो सकती है हमें नहीं पता। क्या बोल रहा है कि पहली रो वाले कहाँ है, कौन कौन है, A B C D E, ठीक है। A B C D E are sitting, ठीक है। पहली पंक्ति में ये बैठे हैं और ये कहाँ देख रहे हैं, नॉर्थ की तरफ, ठीक है, और क्या बोल रहा है, दूसरी पंक्ति में कौन कौन बैठे हैं, P Q R S T, ठीक है, and they are facing south, और ये कहाँ देख रहे हैं, साउथ डायरेक्शन, ठीक है। फिर आगे बोल दिया इसने each member who sits in a row, ठीक है, प्रत्येक सदस्य जो एक पंक्ति में बैठा है is facing to the members of another row, ठीक है, एक पंक्ति में जो मेंबर बैठा है वो दूसरी पंक्ति में बैठे हुए सदस्यों को क्या कर रहा है, देख रहा है, मतलब एक पंक्ति अगर ऐसा देख रहा है तो दूसरा ऐसा ही देखेगा, ठीक है। तो ऐसे ही बैठेंगे, जब वो देखेंगे ये वाला अगर ऐसे ले लूँगी तो ये वाला ऐसे में, तो ये एक दूसरे को नहीं देख पाएंगे, तो हमें कैसे बैठाना है, ऐसे, ठीक है, ऐसे बैठाना है हमें। तो अब ऐसे कैसे बैठेंगे, देखो ये ऐसे देखेंगे, ये ऐसे, मतलब ये कहाँ देख रहे हैं नॉर्थ, ये कहाँ देख रहे हैं साउथ, ठीक है, ये कहाँ देख रहे हैं साउथ, तो इसका क्या हो जाएगा, साउथ देख रहे हैं तो कैसा आ जाएगा इनका, राइट टू लेफ्ट, ठीक है, ये मैंने इसे नोट कर लिया। नॉर्थ देख रहे हैं तो कैसा हो जाएगा, लेफ्ट टू राइट, ठीक है, ये भी हमने नोट कर लिया। अब क्या बोल रहा है, पहली पंक्ति में कौन कौन बैठे हैं, A B C D E, ठीक है, तो पहली पंक्ति कौन सी आ गई अब, नॉर्थ वाली, मतलब ये वाली, तो A B C D E, ठीक है, और ऊपर वाले में कौन बैठ जाएगा, P Q R S T, ठीक है। इतना सारी जो लाइन दिख रही थी आपको, उसका मतलब क्या निकल के आया, सिर्फ हमने जो ड्रॉ किया इसका मतलब सिर्फ इतना ही था, ठीक है। इतनी बातें समझ में आपको ये क्वेश्चन क्या रहता है, दिखने में आप लोगों को ये बहुत लंबा दिखेगा, ठीक है, पर रहता क्या है, आधी इन्फॉर्मेशन क्या रहती है, बस ये कैसे बैठ रहे हैं, कहाँ देख रहे हैं और कौन-कौन बैठा है, इतना ही इन्फॉर्मेशन आधे क्वेश्चन में दिया रहता है, ठीक है। बाकी की इन्फॉर्मेशन आपको आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दी हुई रहती है, ठीक है, कि वो किस तरीके से बैठेंगे उनके अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे इन्फॉर्मेशन को पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। क्या बोल रहा है, यहाँ तक का हो गया था, अनदर रो तक का है ना। अब क्या बोल रहा है, देखो T sits third left of dead person, मतलब टी क्या है, टी क्या है उस टी सीट्स थर्ड लेफ्ट था ना, टी क्या है थर्ड लेफ्ट पे है। डेड पर्सन मतलब कोई बंदा होगा एक्स वाई जेड, हमें नहीं पता, ठीक है। टी क्या है इस बंदे की थर्ड लेफ्ट पे है, जो क्या है who is opposite to B, जो क्या है ये बंदा क्या है अपोजिट है बी के, ठीक है। टी क्या है, टी जो है ये टी इस बंदे के थर्ड लेफ्ट पे है, जो ये बंदा क्या है बी के विपरीत है, ठीक है। हमने ऐसा लिख लिया। अब क्या बोल रहा है, इसे मैं हटा देती हूँ, ये क्या बोल रहा है, अब आगे पढ़ते हैं, ठीक है। P sits opposite to E, तो मैंने क्या लिख लिया, पी क्या है अपोजिट है ई के, ठीक है। और क्या बोला, अभी देखो अब इसने क्या बोला, डायरेक्टली अपोजिट बोल दिया, मतलब पी और ई क्या है आमने सामने ही बैठेंगे, ठीक है। डायगनली अपोजिट बोलता तो हम ऐसे ले लेते, ये मैंने आप लोगों को पिछले सेशन में पढ़ा रखा है, ठीक है। आप लोगों ने अगर इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं अगर आप मेरा वीडियो, तो प्लीज़ उसे जाकर क्या करना, पिछले वीडियो को भी देख लेना, ताकि आप लोग को जो बेसिक टर्म्स है इसके वो क्या हो जाए, क्लियर हो जाए, ठीक है। तो चलिए अब हम आगे पढ़ते हैं। P sits opposite to E हो गया। अब क्या बोल रहा है, D sits third right of A. अब मैंने क्या लिख लिया, डी कहाँ बैठा हुआ है, थर्ड राइट पे, किसके, ए के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एंड, अब डी है ए है, उसके बाद एंड आ गया, तो ये एंड किसके लिए यूज़ हो रहा है, डी के लिए, ठीक है। तो आगे जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है वो किसके लिए हो जाएगी, डी के लिए। तो क्या बोल रहा है, and diagonally opposite to Q. देखो अब ये क्या है, डायगनली अपोजिट है क्यू के, मतलब ऐसे ऐसे बैठे हैं, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, डी आई ए लिख लिया मैंने, डायगनली अपोजिट है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, यहाँ तक का हो गया डायगनली अपोजिट टू क्यू। अब क्या बोल रहा है, A is not sitting at corner, ठीक है। अब मैंने लिख लिया ए कहाँ नहीं बैठा है, कॉर्नर पे, ठीक है। इन्फॉर्मेशन देखो, इन आधे क्वेश्चन में सिर्फ ये सब जमाने का दिया था और ये इसमें क्या दिखा था, सिर्फ छः हमें निकल के आया, ठीक है। इन छः इन्फॉर्मेशन से हमें क्या करना है, अपना क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। तो अब हम बिना किसी देरी के अपना क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। क्या बोल रहा है देखो, कोई बंदा है उसके थर्ड लेफ्ट पे टी है, मतलब यहाँ पे मान लो कोई बंदा होगा, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, कोई बंदा होगा, ठीक है। ये कोई बंदा है एक्स वाई जेड, उसका थर्ड लेफ्ट, ठीक है। एक मिनट मैं इसे इधर ले लेती हूँ, ठीक है। थर्ड लेफ्ट पे लेना है, यहाँ पे कोई एक बंदा है, ठीक है, हमें नहीं पता कौन है वो, उसका थर्ड लेफ्ट मतलब एक दो और ये तीन, थर्ड लेफ्ट पे कौन है, टी है, ठीक है। कोई बंदा था उसके थर्ड लेफ्ट पे हमने टी ले लिया, ये कोई बंदा है एक्स वाई जेड, इसके थर्ड लेफ्ट पे मैंने टी ले लिया, ठीक है। ये क्या है, अपोजिट है बी के, मतलब ये बंदा क्या है, अपोजिट है बी के, ठीक है। क्या बोलता था, T sits third left of that person who is opposite to B. T क्या है, उस बंदे के तीसरे पे है जो क्या है बी के अपोजिट है। तो टी और बी क्या हो गया, ऐसे फिक्स हो गए और ये चार सीट हमारी फिक्स हो चुकी है, ठीक है। पांच सीट है, चार सीट फिक्स हो चुकी है। ये वाली इन्फॉर्मेशन का यूज़ हो चुका है, ये वाली इन्फॉर्मेशन का यूज़ हो चुका है, ठीक है। ये दोनों इन्फॉर्मेशन हमने क्या किया, यूज़ कर लिया। अब क्या बोल रहा है देखो, ये पी था, क्या बोल रहा है, P sits opposite to E. इससे मैं कुछ बता सकती हूँ क्या, नहीं, नहीं बता सकती, है ना। और क्या हो रहा है देखो, A sits third right of, A sits third right of A, sorry A क्या है, थर्ड राइट पे है, ए के थर्ड राइट पे कौन है, डी है। देखो क्या बोल रहा था यहाँ पे, थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई, देखो मैं क्लियर कर देती हूँ। क्या बोल रहा है, ए के थर्ड राइट पे कौन बैठा हुआ है, डी बैठा हुआ है, ठीक है। डी कहाँ बैठा है, ए के दाएं तीसरे पे, ठीक है, ए के दाएं तीसरे पे डी है। तो अब मैं क्या करूँगी, देखो चार सीट है, पांचवी अगर मैं यहाँ पे बनाऊँ, ए से दाएं तीसरा चाहिए, मतलब ए यहाँ पे है, नॉर्थ वाले में बैठा तो दाएं तीसरा इधर होगा, मतलब एक दो तीसरे पे डी आएगा, ठीक है। ये बात समझ में आई, ए के दाएं तीसरे पे डी आएगा, दायां इस साइड जाना है और ये पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है। मतलब ए और डी के बीच दो व्यक्ति आएंगे, ठीक है। अगर मैं ए को यहाँ पे लूँ तो एक दो डी इधर आएगा, ए को यहाँ पे लूँ तो सीट ज़्यादा हो जाएंगी, ए को यहाँ पे नहीं ले सकती, सीट क्या होंगी, ज़्यादा हो जाएंगी, ठीक है। तो ए के लिए कौन सी प्लेस बची, देखो अगर मैं एक मेंबर यहाँ पे बढ़ाऊँ, एक मेंबर मैंने यहाँ पे बैठा लिया मान लो, तो ए यहाँ पे आ गया, तो एक दो डी यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, पहला तरीका, ठीक है।
पहला तरीका समझ में आया, ए यहाँ पे बैठा तो डी यहाँ पे, और मुझे क्या बोल रहा है कि ए कॉर्नर पे नहीं चाहिए, तो ये ए तो कॉर्नर पे आ जाएगा, पाँच ही सीट है, एक दो तीन चार पाँच, तो ये आएगा क्या? नहीं। ये ऐसे बैठेगा क्या? नहीं, तो ए तो इस तरफ आना नहीं है, तो ए के लिए और कौन सी सीट बची? ए के लिए कौन सी सीट बची? इस तरफ। देखो ए के लिए नहीं है सीट, ये क्या बोल रहा था, ए पांच सदस्य हैं, ये चार हमने ले लिया, एक यहाँ पे आया तो इससे बैठ रहा है क्या? नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे बैठा लेंगे, ठीक है। यहाँ पे जब हम लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ए के थर्ड राइट पे डी, मतलब ए यहाँ पे आ गया तो डी यहाँ आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इन्फॉर्मेशन यूज़ हो गई, ठीक है। ए और डी हमारे क्या हो गए, बैठ गए, ठीक है। ये बात समझ में आई। अब क्या बोल रहा है आगे, देखो ए कॉर्नर पे नहीं है, ये बिल्कुल सही हो गया हमारा, ए कॉर्नर पे नहीं है। डी क्या है, डायगोनली अपोजिट है किसकी, क्यू के। डी यहाँ पे है तो क्यू कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। ये पांचवा सदस्य की सीट हो गई, ठीक है। और क्या बोल रहा है, पी अपोजिट है ई के, देखो अब पी ई यहाँ पे आ नहीं सकते, पी ई यहाँ पे आ नहीं सकते, क्यों, क्योंकि ए ऑलरेडी बैठा हुआ है, ठीक है। पी और ई के लिए ये सीट बची, पी यहाँ पे, ई यहाँ पे, ठीक है। और पी ई इधर आ सकते हैं क्या, नहीं। इधर आ सकते हैं क्या, नहीं, क्योंकि टी और डी तो ऑलरेडी बैठे हुए हैं। ये इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, ये इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, ये इन्फॉर्मेशन भी यूज़ हो गई, ठीक है। तो अब बचा क्या, देखो बचे नीचे वाली रो में कौन कौन बचा है, सिर्फ सी बचा है, हमने सी लिख लिया। ऊपर वाले में कौन बचा है, आर और एस, ठीक है, आर और एस बचे। तो आर और एस के अकॉर्डिंग इनसे रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन ऐसी दी हुई है क्वेश्चन में जिससे कि मैं इसे सॉल्व कर पाऊँ, नहीं, मतलब आर और एस क्या चलेंगे, फ्लक्चुअल चलेंगे, ठीक है। आर और एस फ्लक्चुअल चलेंगे, हमने लिख लिया आर और एस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन पे जितनी इन्फॉर्मेशन दी थी उसके हिसाब से हमने क्या किया, इसको अरेंज कर लिया, ठीक है। जब भी क्वेश्चन में आए तो सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है, आप सबसे पहले दो रो बना लेंगे, ठीक है। उसके बाद जैसे लेफ्ट राइट रहेगा, राइट लेफ्ट रहेगा, जैसा भी रहेगा आप उसे लिख के रख लेंगे, ठीक है। और पंक्ति के साइड पे आप ज़रूर लिख लेना ऐसा कि कौन मेंबर कौन सी रो पे बैठा है, ठीक है। इससे क्या रहता है, हम लोग को बनाने में क्या हो जाती, आसानी हो जाती है, ठीक है। अगर मैं साइड पे ये नहीं लेके चलूँगी तो मुझे क्या रहेगा, थोड़ी सी कन्फ्यूज़न रह जाती है, ठीक है, कि नीचे पे आएगा कि ऊपर पे आएगा, ठीक है। तो आप लोगों को क्या करना है, ऐसा करना है, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये क्वेश्चन क्या होगा, आप लोग को बेहतर समझ आया होगा, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन ये रहा हिंदी पे, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अब चलते हैं हम इंग्लिश की तरफ। इंग्लिश पे ये रहा, ठीक है। क्या बोल रहा है आप देखो, ये क्वेश्चन दिखने में हालांकि बड़ा है लेकिन उतना बड़ा है नहीं जितना ये दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि आधी इन्फॉर्मेशन तो वैसे ही दी हुई रहेगी। अब इसने ट्वेल्व मेंबर्स बोल दिया, मतलब छः व्यक्ति पहली पंक्ति में, छः व्यक्ति दूसरी पंक्ति में, ठीक है। और क्या बोल रहा है देखो, Twelve friends are sitting in parallel row, ठीक है। पैरेलल मतलब समांतर रेखा में, मतलब एक रेखा ऐसी एक रेखा ऐसी, तो ये क्या हो गई, एक समांतर रेखा हो गई, ठीक है। तो ये कैसे बैठे हुए हैं, हमने बना लिया इसे ऐसे और ऐसे, ठीक है, ये समझ में आया। अब क्या बोल रहा है, in first row इन फर्स्ट देखो each row is containing six people, मतलब सभी में छः छः व्यक्ति हैं, ठीक है। In first row L M N O P Q, ठीक है, ये पहली रो है, इसमें L M N O P Q बैठे हुए हैं, ठीक है। इनका फेस कहाँ है, साउथ की तरफ इनका फेस है, ठीक है। तो अगला वाला कहाँ देखेगा, नॉर्थ वाले। इसमें कौन कौन बैठे हुए हैं, U V W X Y Z, ठीक है। Are sitting and facing to the north direction, ठीक है, ये नॉर्थ देख रहे हैं। तो अब देखो नॉर्थ देख रहे हैं और क्या बोल रहा है आगे, each member who sits in a row, प्रत्येक सदस्य जो क्या है एक पंक्ति में बैठा है, is facing to the members of another row, वो क्या है किसी दूसरी पंक्ति वाले के सदस्यों को देख रहे हैं, मतलब ऐसे और ऐसे आएंगे। साउथ वाला ये आ गया, ठीक है, ये साउथ आ गया, ये नॉर्थ आ गया। तो नॉर्थ वाला सेकेंड रो है और नॉर्थ वाला में क्या आ जाएगा, लेफ्ट टू राइट, हमने लिख लिया लेफ्ट टू राइट। साउथ वाला कैसा आ जाता है, राइट टू लेफ्ट, हमने लिख लिया राइट टू लेफ्ट, ठीक है। और साउथ वाले में कौन कौन बैठा हुआ है, एल एम, ठीक है, ये समझ में आया। हम क्या करते हैं, इसे हटा देते हैं और लिख लेते हैं L M N O P Q, ठीक है। और क्या बोल रहा है, U V W X Y Z, ठीक है, ये यहाँ पे बैठे हुए हैं। अब मैं इसे हटा देती हूँ। अब क्या दिया हुआ देखो, आधी क्वेश्चन में तो क्या रहा, सिर्फ ऐसे हमें सिर्फ अरेंजमेंट का तरीका बता दिया इसने, ठीक है। अब आधी इन्फॉर्मेशन क्या रहेगी, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग रहेगी, ठीक है, कि इन्फॉर्मेशन क्या क्या दी हुई है अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्या बोल रहा है ये, X sits third left of Z. अब मैंने लिख लिया एक्स कहाँ है, थर्ड लेफ्ट पे है जेड के, ठीक है, बाएं तीसरे पे है जेड के। हु, अब एक्स है, जेड है, हु है, तो ये हु किसके लिए यूज़ हो गया, जेड के लिए। तो हम क्या लिखेंगे, जो इन्फॉर्मेशन है वो जेड के लिए दी हुई है, ठीक है। तो हमने जेड लिख लिया। क्या इन्फॉर्मेशन दी है, is sitting opposite to N, मतलब ये अपोजिट है किसके, एन के, लिख लिया हमने। अब क्या बोल रहा है, M is sitting opposite to X, M कहाँ है, एक्स के अपोजिट है, हमने लिख लिया। नॉट सिटिंग एट कॉर्नर, अब कॉर्नर पे कौन नहीं बैठा है, एम की एक्स, तो एम एक्स के बाद कॉमा करके जो इन्फॉर्मेशन दी हुई है वो किसके लिए यूज़ हो रही है, एम के लिए, ठीक है। तो जो इन्फॉर्मेशन है वो किसके लिए यूज़ हो रही है, एम के लिए। तो हम क्या लिख लेंगे, एम क्या है, क्या बोल रहा है, नॉट सिटिंग एट कॉर्नर नहीं है कॉर्नर पे, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एक मिनट इसे सी लिख लेते हैं, इसे एम अच्छे से लिख लेते हैं हम, एम, ठीक है। अब क्या बोल रहा है आगे, O does not sit at corner, ठीक है भैया, ओ क्या है, नहीं है कॉर्नर पे, ठीक है। और क्या बोल रहा है, O is not neighbour of M, मतलब ओ क्या है, नेबर भी नहीं है किसका, एम का, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एंड नॉट, अब देखो ओ है, एम है, फिर एंड करके जो इन्फॉर्मेशन किसके लिए है, ओ के लिए, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, ओ के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, and not sitting opposite to U और डब्ल्यू, ये क्या है, अपोजिट पे नहीं है यू और डब्ल्यू के, ठीक है। और क्या बोल रहा है, Z is not sitting at corner, ठीक है, जेड क्या है, नहीं है कॉर्नर पे।
देखो अब क्या बोल रहा है, वाई सीट्स एट कॉर्नर, ठीक है, वाई कहाँ पे है, मैंने लिख लिया वाई कहाँ पे है, कॉर्नर पे है, ठीक है। और क्या बोल रहा है, वाई सीट्स एट कॉर्नर, ठीक है, और and two people sit between Y और डब्लू, वाई और डब्लू में कितने व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है, two people sit between L और पी, एल और पी में भी दो व्यक्ति हैं, ठीक है। और क्या बोल रहा है, L is not sitting at corner, L कहाँ पे है, नहीं है कॉर्नर पे, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन हमें दी हुई है। तो ये तो हमने क्या किया, अपनी इन्फॉर्मेशन नोट कर ली। अब हम क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन से अपना क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले लिया हुआ है एक्स के, देखो एक्स क्या है, थर्ड लेफ्ट पे है जेड के, तो मैंने जेड ही लिख लिया यहाँ पे, ठीक है। इसके थर्ड लेफ्ट एक दो तीन, कौन आ गया, एक्स आ गया, ठीक है। अब एक्स जेड के अकॉर्डिंग कुछ इन्फॉर्मेशन इनसे रिलेटेड, बिल्कुल जेड अपोजिट है एन के, मैंने लिख लिया जेड अपोजिट है एन के, तो ये चार मेंबर की सीट तो फिक्स हो गई, ठीक है। और क्या बोल रहा है, देखो जेड क्या है, कॉर्नर पे नहीं है, मतलब एक मेंबर तो इधर भी आना ही है, ठीक है, तो हमने एक मेंबर इधर बैठा लिया, ठीक है। और क्या बोल रहा है, एम अपोजिट है एक्स के, हमने लिख लिया एम कहाँ है, अपोजिट है एक्स के, ठीक है। तो ये चार इन्फॉर्मेशन लिख चुके हैं, तो हम इसे हटा देते हैं, ठीक है। ये चारों इन्फॉर्मेशन हमारी यूज़ हो चुकी है, ठीक है। और देखो एम के अकॉर्डिंग एक इन्फॉर्मेशन यहाँ पे भी दिख गई, एम कॉर्नर पे नहीं है, मतलब एक बंदा इधर पे भी आना ही है, ठीक है। अब ये छः सीट्स हमारी क्या हो गई, फिक्स हो गई, ठीक है। इधर जेड कॉर्नर पे नहीं आ रहा था, उधर एम कॉर्नर पे नहीं, तो एक एक बंदे आजू बाजू बढ़ गए, ठीक है। तो ये छः सीट हमारी कंफर्म हो गई है, ठीक है। एम कॉर्नर पे नहीं है, ये भी हटा देते हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, देखो वाई क्या है, कॉर्नर पे है, मतलब वाई या तो इधर आएगा, वाई या तो इधर आएगा, ठीक है। और क्या बोल रहा है, ओ कॉर्नर पे नहीं है, मतलब ओ इधर और इधर ही, देखो इससे ओ के अकॉर्डिंग देखो हम इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। देखो ओ कॉर्नर पे नहीं है, मतलब ओ यहाँ नहीं आना, ओ यहाँ पे नहीं आना, ठीक है। और क्या बोल रहा है, ओ कॉर्नर पे ओ नेबर नहीं है एम का, मतलब यहाँ पे भी नहीं आना, ठीक है। तो तीन सीट पे आनी नहीं और दो सीट पहले से भरी है एम और एन से, तो ओ कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा, फिक्स हो गया, एम और एन और ओ फिक्स हो चुके हैं। अब क्या बोल रहा है, देखो ओ क्या है, अपोजिट नहीं है यू और डब्लू के, और वाई और डब्लू में दो लोग हैं और डब्लू क्या है, अपोजिट नहीं आना चाहिए ओ के, ठीक है। तो अगर मैं क्या करूँ, वाई को अगर मैं यहाँ पे ले लूँ, ठीक है, वाई को मैंने यहाँ पे ले लिया तो एक दो डब्लू आ गया, पर डब्लू तो अपोजिट आ गया ओके, तो ये वाई यहाँ पे आएगा क्या, यहाँ पे वाई नहीं आएगा, तो हम क्या करेंगे, इसे हटा देंगे, ठीक है। वाई यहाँ पे आना नहीं, तो हमने क्या किया, इसे हटा दिया। अब वाई को कहाँ ले लेंगे हम, वाई कॉर्नर पे है तो हम वाई को ले लेंगे यहाँ पे। वाई और डब्लू में दो लोग आ गए और डब्लू अपोजिट भी नहीं आया ओके, ठीक है। अब क्या हुआ, देखो ये ली, इसे मैं हटा देती हूँ, ये इन्फॉर्मेशन हो गई, ओ कॉर्नर पे नहीं है, ओ नेबर नहीं है एम का, ठीक है। अभी ओ अपोजिट नहीं है यू का, ये भी बचा है हमारा, ठीक है। वाई कॉर्नर पे नहीं था, वाई और डब्लू में दो लोग थे, ठीक है। अब बोल रहा है देखो एल क्या है, क्या बोल रहा है, ये वाली इन्फॉर्मेशन एल कॉर्नर पे नहीं आना, मतलब एल यहाँ नहीं आना, एल यहाँ नहीं आना, तो एल के लिए एक सीट कौन सी बची, ये वाली, ठीक है। एल के लिए ये वाली सीट हमने फिक्स कर ली। अब क्या बोल रहा है, एल कॉर्नर पे नहीं था, ये हो गया। एल और पी में दो व्यक्ति हैं, तो एल यहाँ पे है तो एक ओ हो गया, एक एन हो गया, फिर ये पी आ गया, ठीक है। एल और पी में दो व्यक्ति आ गए, एल कॉर्नर पे नहीं था, मतलब यहाँ पे कौन आ जाएगा, कौन बचा है, एल हो गया है, एम हो गया है, एन हो गया है, पी हो गया है, ओ हो गया, क्यू बचा है, क्यू आ गया यहाँ पे, ठीक है। और नीचे पे कौन कौन बचे हैं, यू और वी। अब ओ अपोजिट नहीं आना है यू के, मतलब यू कहाँ, यहाँ पे तो आएगा नहीं, तो यू कहाँ आ जाएगा, यहाँ पे, तो वी आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आप देख सकते थे इसमें इसने कितने सारे इन्फॉर्मेशन दी थी और सारी इन्फॉर्मेशन को इसने डायरेक्टली लिख दिया था, जिसकी वजह से हमने क्या किया, इसने जैसा जैसा किया हमने क्या किया, अरेंज करते गए, ठीक है। इस इसमें क्या किया था, इसने बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दे दी थी, जिसकी वजह से हमने क्या किया, ए थोड़े ही टाइम में क्या किया, हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है। बहुत जल्दी आप देख सकती हैं पिछले क्वेश्चन से भी जल्दी ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हो गया, ठीक है। बाकी लिखने में इन्फॉर्मेशन में थोड़ा सा टाइम लगा और वो इन्फॉर्मेशन को जब हम एक साथ लिख लेते हैं तो हमें क्या करता है, क्वेश्चन पे बार बार आना जाना नहीं पड़ता, जिसकी वजह से हमारा क्वेश्चन क्या हो जाता है, जल्दी सॉल्व हो जाता है, ठीक है। तो आप जब भी इस तरीके का क्वेश्चन करें, जब भी Seating Arrangement Puzzle बनाए, क्या करें, किनारे पर अपनी इन्फॉर्मेशन को आप नोट करके लिख लें, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से, कितनी जल्दी हमने इसे सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा और मैंने जो समझाने की कोशिश की है वो आप तक ज़रूर पहुँचा होगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, डबल ये वाला सिंगल रो हमने पढ़ लिया है, ठीक है। इसमें क्या किया हमने, सिंगल रो पढ़ लिया है और डबल रो भी पढ़ लिया, ठीक है। डबल रो में सिर्फ इतना ही पूछा जाता है, सिंगल रो का जितने टाइप के पूछे जाते थे मैंने आप लोग को बता दिए, ठीक है। तो linear seating arrangement भी हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अभी तक हमने क्या क्या देख लिया, सर्कल देखा, स्क्वायर देखा, ट्रायंगल देखा, रेक्टेंगल देखा और ये लीनियर देख लिया, सिंगल रो और ये डबल रो, ठीक है। ये हमने इसमें जितने जितने टाइप के क्वेश्चन बन सकते थे मैंने सब पढ़ा दिया आप लोगों को, ठीक है। तो कल फिर मुलाकात होगी एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, ठीक है। तो चलिए इस सेशन को एंड अप करते हैं। अगर आप लोग के लिए ये वीडियो हेल्पफुल है तो प्लीज़ इसे मैक्सिमम शेयर कीजिए और जितना हो सके उतने लोगों को जुड़ने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए इस सेशन को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing. Thank you and bye bye.